बहुत नाम सुना था अष्टावक्र जी का मैंने। बहुत सारे धर्म शास्त्रों में, ग्रंथों में उनका ज़िक्र आता है। और बड़ी इच्छा थी कि उनके बारे में कुछ और जानने को मिले, कुछ और समझने को मिले। तो जैसा जो उनकी कथाएँ चलती हैं सामान्य तौर पे, उनकी दो कथाएँ बहुत ज़्यादा जानकारी में आती हैं। एक तो यह है कि गर्भ में ही उनने अपने पिताजी को बताया था कि वो मंत्रोच्चारण में जो त्रुटि कर रहे हैं। तो एक तो ये कथा आती है सुनने की, और दूसरी कथा ये आती है कि जब वो बारह वर्ष के थे तो राजा जनक जी के यहाँ जो शास्त्रार्थ हुआ करता था ब्रह्मज्ञानियों द्वारा, उसमें एक विद्वान जो बंदिन नाम के विद्वान थे, उनसे शास्त्रार्थ करने के लिए वो वहाँ पहुँच गए थे। चूँकि जानकारी लगी कि उनके पिताजी बंदिन ब्राह्मण के कारण ही जो है लापता हैं, हरा दिए गए थे। तो और उसके बाद में फिर ये कथाएँ लगभग सबकी जानकारी में हैं कि अष्टावक्र फिर विजयी हुए वहाँ पर, और सभी विप्रों ने देखकर अष्टावक्र जी को जो है और हँसी का पात्र बनाया। और उसके बाद में अष्टावक्र जी ने भी हँसी दिखाई अपनी, तो लोगों को जो है आश्चर्य हुआ कि हम तो हंस रहे हैं, इसके टेढ़े मेढ़े शरीर के कारण ये क्यों हंस रहा है। तो जनक जी ने पूछा कि अष्टावक्र जी आप क्यों हंस रहे हैं, ये तो ठीक है हंस रहे हैं, ये तो आपके मतलब समझने वाली बात है कि ये तो तिरछे शरीर को देख के हंस रहे हैं, आप क्यों हंस रहे हैं। तब उन्होंने बड़ा अच्छा उत्तर दिया कि ये लोग चमड़ी को देख के हंस रहे हैं और मैं इस सोच के हंस रहा हूँ कि बताओ मैं विद्वानों को समझ के आया था, विद्वानों की सभा समझ के, और ये तो मैं तो चमड़ी के सौदागरों के बीच में आ गया। तो राजा जनक जी को बड़ा अटपटा लगा और लगा कि बालक में कुछ तो है, बारह वर्ष की आयु में इतनी बड़ी बात करना। और इसके बाद में फिर जितने भी ब्राह्मण विद्वान थे उनको भी कहीं ना कहीं इस बात की जानकारी हुई कि बात तो सच कह रहा है बालक। और उनने ये कहा कि तुमने इस शरीर को तो देख लिया, लेकिन इसके शरीर के जो अंदर है उसको देखा क्या? ज्ञानियों का काम होता है शरीर के अंदर देखना, तो शरीर के अंदर तो तुम देख नहीं पाए। तो इस तरह की कथा जो हुई, लेकिन इससे भी और ऊपर जो है गीता का उपदेश चलता है। लेकिन जो ASHTAVAKRA GEETA के बारे में बात आती है, अष्टावक्र संहिता के बारे में जो बात आती है, उसमें ये है कि तुम जो है खुद को देखो, खुद को पढ़ो, खुद को पहचानो। अब ये कैसे होगा कि खुद को कोई कैसे देखेगा? क्योंकि जैसे आपकी जो शरीर हृदय की धड़कन है, इसकी हृदय की धड़कन को कौन चला रहा है? आप तो चला नहीं रहे हैं। देखिए, जो मैंने समझा वो बता रहा हूँ आपको कि आप तो चला नहीं रहे हैं इसको, फिर कौन चला रहा है? तो बोले ये तो ऑटो जनरेटेड है, अपने आप चल रहा है। फिर इसके बाद में रक्त कोशिकाएँ जो हैं, रक्त नलियों से जो नल ये अपना खून बह रहा है, इसको कौन बहाने वाला है? कोई टोंटी लगी है क्या? तो वो भी नहीं लगी है, ये ऑटोमेटिक चल रहा है। तो फिर बोले कि जब ये ऑटोमेटिक चल रहा है तो तुम क्या कर रहे हो? तो बोले बात बिल्कुल सही है। तो अष्टावक्र जी ने कहा कि तुम इसको देखो, तुम इस पे केंद्रित हो जाओ, तुम इसको देखो, वही मोक्ष है। और तुम देख के आनंद लो इसका, तुमको और कुछ नहीं करना है, तुम सिर्फ इसका देख के आनंद लो कि वास्तव में ये हो क्या रहा है, कैसे हो रहा है। और जब यदि तुम्हारा जो कहते हैं कर्ता भाव, जब तुमको ये लगने लगा कि मैं तो कुछ है ही नहीं हूँ, ना सुख में ना दुख में ना आनंद में ना कष्ट में, तो फिर वहाँ से जो है एक विरक्ति, मतलब विरक्ति से भी बड़ी विरक्ति, विरक्ति भी उसमें जो है क्षणिक मानी जाएगी। तो ऐसा करके जो है बहुत अच्छा वो लगा मुझे ASHTAVAKRA GEETA का, क्योंकि जैसे हमारे कुछ लोगों ने बताया कि बोले जैसे गीता है तो गीता में से लोग अपने काम की चीज़ निकाल लेते हैं, जो संत पुरुष हो संत पुरुष अपने काम की चीज़ निकाल लेंगे, और जो कुटिल लोग हैं वो अपने राजनीतिक लोग हैं वो अपने निकाल लेंगे। लेकिन बताते हैं कि ASHTAVAKRA GEETA में पूर्णतः सत्य का ज्ञान है। ASHTAVAKRA GEETA में कहीं कोई झोल नहीं है, कहीं कोई घालमेल नहीं है, उसमें सच मतलब सच, सूर्य है तो है, नहीं है तो नहीं है, परमात्मा है तो है, नहीं है तो नहीं है। मतलब ये नहीं है कि हो सकता है नहीं हो सकता, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो इस बात को लेकर उनने जो बताया बड़ा अच्छा लगा मुझे, और इसको आप भी ज़रूर जो है अध्ययन करिए। विवेकानंद जी के बारे में बताते हैं कि रामकृष्ण परमहंस जी ने विवेकानंद जी को भी ये कहा था कि भैया तुम एक काम करो, ASHTAVAKRA GEETA पढ़ के सुना दो मेरे को। तो इसके बहुत सारे उदाहरण मिले सुनने को, देखने को। तो इसमें कहीं ना कहीं आप भी एक चिंतन करिए, एक मंथन करिए ASHTAVAKRA GEETA के बारे में, क्योंकि सार सार को गहरा है थोथा देवड़ा, ये वाली बात मैं भी मानता हूँ। और गौतम बुद्ध ने कहा है कि आप तो अपने से खोजें उसको ही माने, आप ज़बरदस्ती सिर्फ जो बना बनाया रास्ता है आप उस पर चलते रहेंगे तो आपको वो नहीं मिलेगा जो आप चाह रहे हैं। अंदर आपकी जो चाह होती है, क्योंकि आपकी जो चाह है यदि कुछ पाने की चाह है, यदि कुछ पाना चाहते हैं आप तो आपको जो है कुछ अलग रिसर्च जो करते हैं वैज्ञानिक लोग, जो बना बनाया उस पर नहीं करते हैं, कुछ नया क्या हो सकता है कि हम इस पर खोज करें। तो यही है, जीवन भी एक खोज है, तो इसको समझें, समझाएँ। और इसके सबसे, इसका जो सार मुझे जो लगता है वो ये है कि आप किसी को कष्ट ना दें, आप आनंद दें, आनंद पाएँ। इसलिए नहीं कि आप आनंद देंगे तो आनंद पाएँगे, आपको आनंद देने में आनंद आएगा। आप अदला बदली की तो भावना रखिए ही मत। आप जब किसी को आनंद देते हैं तो आपको उस समय जो आनंद मिलता है वो आपके कर्मों के फल को तो आप छोड़ दो कि आपने आज आनंद दिया तो आपको कब मिलेगा। आप तुरंत वाला काम करिए, मैं तुरंत का काम करूँ, हम सब तुरंत का काम करें, हम तुरंत किसी को सुखी करें, सुखी रखें। किसके लिए? अपने तुरंत के सुख के लिए। हम सुखी हो रहे हैं, हमारा शरीर, हमारा मन सुखी हो रहा है, हमने उसको सुखी किया इसलिए। इसलिए नहीं कि हम अच्छे कर्म करेंगे तो अच्छा फल मिलेगा, नहीं। आप उसको तुरंत, आप अच्छा करिए तुमको और तुरंत रिजल्ट मिलेगा। हम जब मेहनत करते हैं तो पसीना तुरंत निकलता है ना, तो बिल्कुल यही क्रम है जीवन का। तो मुझे जो लगता है तो मैं आपके सामने अपनी बातों को रखता हूँ और इस पर आप भी चिंतन करेंगे और आपका कोई विचार आता है तो मुझे अच्छा लगेगा, मैं उसको स्वीकार करूँगा। जय हिंद, जय भारत, जय माता दी। त्यागी जी आश्रम, swarg nagri, सर्वधर्म तीर्थ धाम, विलायत कला, जिला कटनी, मध्य प्रदेश, भारत।